Hello friends, welcome to house arrest cooking. आज हम बनाने वाले हैं karele ki sabzi, जिसे बड़े भी खाने के लिए सोचते हैं, परंतु हम इसे जिस तरीके से बनाएंगे उसे बड़े तो क्या बच्चे भी बड़े चाव से खाएंगे। बहुत ही स्वादिष्ट और आसानी से बनने वाली सब्जी है। तो चलिए शुरू करते हैं karele ki sabzi. तो उसके लिए लिया है मैंने करेले, जो कि ये 4 पीस है, 400 ग्राम में लगभग। सबसे पहले हम इसके डंठल को काट के छील लेंगे। अच्छी तरह से छीलना है और फिर इसके पतले पतले स्लाइस में कटिंग करनी है। इसे पतली पतली स्लाइसेस में काटना है। कटिंग के बाद छिलकों को भी हम यूज़ करेंगे। इन दोनों को अलग अलग नमक के पानी में 20 मिनट के पहले ही मैंने इनको भिगो के रख दिया है, जो कि इस तरह है। अब हम इसको अच्छी तरह से मसलेंगे, जिससे कि इसके बीज बाहर निकल जाएंगे और इसका कड़वापन भी कम हो जाएगा। 4 से 5 बार पानी बदल बदल कर इसको निकाल देंगे। 4 से 5 बार मैंने धो लिया है और जो बीज निकले हैं उनको मैंने निकाल दिया है। ठीक इसी तरह से मैं इन छिलकों को भी 5-6 बार पानी से साफ धो लूँगी, जिससे कि कड़वापन पूरी तरह से निकल जाए। अब इसको छलनी में डाल देंगे, जिससे कि इसका एक्स्ट्रा पानी होगा वो सारा निकल जाएगा। अब हम लेंगे कढ़ाई, गैस को ऑन करेंगे, 4 टेबलस्पून तेल डालेंगे। तेल गरम हो चुका है। अब हम डालेंगे इसमें करेला। अब इसको 2 मिनट तक अच्छे से भूनेंगे। गैस की फ्लेम को थोड़ा कम कर देंगे। आप देख पा रहे हैं कि करेले का कलर थोड़ा चेंज हो रहा है। हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा नमक।
और ये छिलके साथ में डालने से ये जल जाते हैं, इसके लिए हम इनको थोड़ी देर के बाद में डाल रहे हैं। वापस सोते करेंगे। जब तक करेले पक ना जाएंगे तब तक हम करेंगे, अभी भी थोड़ा टाइम है। जब तक करेले पक रहे हैं तब तक हम इनका मसाला तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने लिया है 2 टेबलस्पून सौंफ, 2 टेबलस्पून धनिया और 1 टेबलस्पून जीरा। 1 मिनट के लिए हम इसको थोड़ा सा गर्म करेंगे, जिससे कि इसका मॉइस्चर निकल जाए और इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा। 1 मिनट हो चुका है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे, ज़्यादा नहीं पकाना है। ठंडा होने के बाद हम इसे मिक्सी में दरदरा पीस लेंगे। आप देख पा रहे हैं कि 5 मिनट हो चुके हैं और करेले पक चुके हैं। ये देखिए, अब हम इसका एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो निकाल लेंगे। थोड़ा ऑयल एक्स्ट्रा ही रखना पड़ता है क्योंकि हम पानी भी नहीं डालते और इसमें ढक्कन भी नहीं लगाते हैं, क्योंकि उन दोनों से करेले कड़वे हो जाते हैं। तो अब हम इन करेलों को निकाल देंगे। थोड़ा सा तेल और ऐड करेंगे, 1 टेबलस्पून, 1 टेबलस्पून लहसुन, 4 से 5 हरी मिर्ची बारीक कटी हुई, 2 बड़े प्याज लंबे कटे हुए, थोड़े से ब्राउन होंगे तब तक हम इनको सोते करेंगे। हल्का ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे करेला। 1 टेबलस्पून लाल मिर्च, आधा टेबलस्पून हल्दी, आधा टेबलस्पून नमक, आधा टेबलस्पून अमचूर और जो हमने मसाला तैयार किया था वो 2 टेबलस्पून। अब इनको अच्छी तरह से मिक्स करके 2 मिनट तक पकने देंगे। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, लग ही नहीं रहा है कि कोई karele ki sabzi बनाई है। शक्कर इसमें ऑप्शनल है, आप चाहो तो डाल सकते हो, आपकी इच्छा। मैं इसमें 2 चम्मच शक्कर डालूंगी क्योंकि हमारे घर में सबको थोड़ा मीठा पसंद है। शक्कर घुलेगी तब तक हम इसको गैस पर रखेंगे। शक्कर घुल चुकी है, अब हम गैस बंद कर देंगे और जब तक ये ठंडा नहीं होता है तब तक हम ढक्कन नहीं लगाएंगे। अगर ढक्कन लगाएंगे तो karele ki sabzi कड़वी हो जाती है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ उसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.